अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube channel. आज की जो वीडियो होने वाली है उसका आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा थंबनेल एंड टाइटल से। तो मैं आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये ब्रशेज़ वो, वो ब्रशेज़ हैं जो मैंने होल सेल से मंगवाए थे, ठीक है। ये एक Instagram पे कोई पेज था, मैं उसको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। Instagram पे जो पेज था उन उन लोगों से मैंने मंगवाए थे। वो आपको दे रहे थे केजीज़ में, मतलब ब्रश सेट जिस तरह आपको मिलते हैं बाकी पेजेस से, वो सेट्स में नहीं दे रहे थे, वो आपको केजीज़ में ब्रशेज़ दे रहे थे। तो मैंने सबसे पहले इसको टेस्ट करना था, तो मैंने थाउजेंड रुपीज़ में टू फिफ्टी ग्राम्स शायद मंगवाए थे जी, टू फिफ्टी ग्राम्स मंगवाए थे थाउजेंड रुपीज़ में, और डिलीवरी भी इनकी अच्छी थी। तो मैं उस पर वीडियो बनाना चाहती थी। मैंने इनको पहले थोड़ा सा यूज़ भी किया ताकि मुझे अंदाज़ा हो जाए कैसे थे कि ताकि बाई करने चाहिए आप सबको या नहीं। तो चलिए मैं अब आपको एक एक करके इनके स्वैच दिखा देती हूँ, इनके ब्रशेज़ और सब कुछ इनके बारे में पूरी पूरी डिटेल्स बता देती हूँ। चलिए, ये था हमारा फर्स्ट जो ब्रश था, ये फ्लफ़ी ब्रश था जिससे आप ब्लश ऑन लगा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए मैं आपको बैक साइड पे भी हैंड की करके दिखा रही हूँ, इसलिए ताकि आपको पता चल जाए। ये इसके ब्रशेज़ थे, बहुत अच्छा ब्रश था, क्वालिटी इसकी ओवरऑल अच्छी थी और इसके ब्रशेज़ भी बड़े इंतहाई सॉफ्ट थे। ये मैं आपको इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। नेक्स्ट ब्रश जो मेरे पास है वो फ्लैट ब्रश था। ये ब्रश इस काम के लिए यूज़ होता है जो आप हैंड से अपने फेस पे जब आपने फाउंडेशन शिफ्ट करनी हो तो ये इसलिए यूज़ होता है। ये एक फ्लैट ब्रश था, ये भी अच्छा था, काफ़ी अच्छी इसकी भी क्वालिटी थी। इनमें से कुछ मैंने भी यूज़ किए हैं, कुछ मैंने भी यूज़ नहीं किए, ठीक है। ये देख लें आप, इसके ऊपर लिखा भी हुआ है कि ये किस लिए यूज़ हो रहा है और कौन सी कंपनी से या किस जगह से आया है, ठीक है। उसके बाद एक छोटा सा और फ्लफ़ी ब्रश था, ये अब मुझे नहीं पता किस काम के लिए था, बस क्योंकि मैंने उनसे पूरा मंगवा लिए थे ग्राम्स में। और लेकिन हाँ, अच्छे ब्रशेस थे ओवरऑल। लेकिन इस ब्रश में आपको मैं एक दिखा रही हूँ, ये वाला जो ब्रश था इसका एक साइड से थोड़े से ब्रशेस निकले हुए थे, तो मैंने आपको ये पीछे भी जो गुजरा ये मैंने आपको यही दिखाया था, तो उसके थोड़े से ना निकले हुए थे उसके। और ये वाला जो था ब्रश, ये था तो फ्लैट ब्रश, लेकिन ये ब्रश मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आया। ये बहुत बेकार लो क्वालिटी का ब्रश था, ये ना होता तो बेहतर था, लेकिन अब आ गया था तो अब हम कुछ नहीं कर सकते थे। ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आया, बाकी अच्छे थे। बाकी भी एक ये नहीं पसंद आया और एक मज़ीद और नहीं पसंद आया, वो मैं आपको आगे नेक्स्ट चल के वीडियो में दिखा रही हूँ। ये इसके ऊपर लिखा भी हुआ है एंगल ब्रश, ये एंगल ब्रश भी नहीं मुझे लग रहा था कहीं से भी, और ना इसके ब्रेसेस थे, बहुत ही ज़्यादा बेकार ब्रेसेस थे इसके। उसके बाद ये था एंगल ब्रश, ये वाला थोड़ा सा इसमें एंगल था जिसको आप कंटूर के लिए यूज़ कर सकते हैं।
तो ये वो वाला ब्रशेज़ था। इसके भी ब्रशेज़ अच्छे थे, काफ़ी सॉफ्ट से थे। ये देखें, मैं आपको एक दफ़ा दोबारा दिखाती हूँ। मैं आपके हैंड के बैक साइड पे भी दिखा देती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये कितना सॉफ्ट है और कितना नहीं है, ठीक है। चलें जी, अब मैं आप लोगों को अब नेक्स्ट ब्रश दिखाती हूँ। नेक्स्ट ब्रश तो था ये हमारा था फाउंडेशन ब्रश। ये आपको नज़र आ रहा होगा जो मैंने यूज़ किया हुआ है, तो ये था फाउंडेशन ब्रश। ये भी अच्छ, काफ़ी अच्छा हुआ था। इसकी वैरायटी भी बहुत, क्वालिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी थी। ये जब आया था तो इसमें से दो से तीन ब्रेसेस अनइवन थे, तो उसको मैंने सीज़र से काट के इक्वली कर लिया, क्योंकि आपको पता है थाउजेंड रुपये में क्या ही मिलता है, ठीक है। ये था एक मेरे पास फ्लैट ब्रश, ये मेरे पास पहले का था, तो मेरे से गलती से इन ब्रशेज़ में आ गया था, इसलिए मैंने इसको जल्दी से बस वापस रख दिया था। मुझे फिर याद आ गया कि ये तो मैंने अपना मेरे पहले का बाय किया हुआ है। अच्छा, एक ये और ब्रश है, ये भी थोड़ा फ्लैट ब्रश टाइप का था, तो इसका मुझे नहीं पता किस लिए ये यूज़ हो रहा था या मैंने इसको यूज़ भी नहीं किया अभी तक, लेकिन मेरे पास ऐसा ही एक और है जिसको मैं फेस मास्क जो बनाती हूँ उसके लिए यूज़ करती हूँ। ये ब्रश जो था ना, फ्लफ़ी पाउडर ब्रश, इंतहाई खूबसूरत, सबसे अच्छा बेस्ट क्वालिटी जो ब्रश थी ना वो इसी की थी। ये बहुत बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था और बहुत ही मज़ेदार सा, खूबसूरत सा और प्यारा सा ब्रश था। इसको यूज़ करने का भी मज़ा आ रहा था। अब मैं आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट ब्रश। ये स्मॉल ब्रश था, फ्लफ़ी ब्रश, स्मॉल जो फ्लफ़ी होता है, ठीक है, ये उसके लिए था। ये देख लें आप, आप ब्रशेज़ की आपकी अपनी मर्ज़ी, अगर आपको पता है कि मेकअप कैसे करना है तो आप अपनी मर्ज़ी से अपने ब्रशेज़ को यूज़ कर सकते हैं, कौन सा ब्रश कहाँ के लिए और कैसे यूज़ होना है। अब देखें ये वाला भी ब्रश, इसकी भी मुझे क्वालिटी अच्छी नहीं लगी और मुझे ये एक्स्ट्रा ब्रश लगा क्योंकि मेरे ये किसी काम का भी नहीं है, मुझे नहीं ये चाहिए था, लेकिन अब उन्होंने भेज दिया तो अब मैं कुछ भी नहीं कर सकती थी और ना ही मैं वापस भेज सकती थी। इसके ऊपर लिखा भी हुआ है क्लीन कलर का था ये ब्रश सही। इसको मैंने इस तरह पैक करके रख दिया था। अच्छा जी, ये हमारे फेस ब्रशेज़ हो गए कंप्लीट। अब मैं चलती हूँ आपको दिखाती हूँ अपने आई ब्रशेज़। आई ब्रशेज़ में मुझे कौन कौन से रिसीव हुए हैं और इनके भी क्या काम है और ये किस लिए यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास था ये एंगल ब्रश था, ये देखें, ये थोड़ा सा बिग साइज़ का एंगल ब्रश था, ठीक है। ये देख लें आप, इससे आप अपनी क्रीज वगैरह कट कर सकते हैं। और अब हम लोग, मैं आपको नेक्स्ट ब्रश दिखाती हूँ। उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लें। इंस्टाग्राम आपको मेरा स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा और मुझे मेरे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अच्छा, उसके बाद ये था मेरे पास स्पूली ब्रश था, जिसे आप अपनी ब्रोज़ बना सकते हैं, आईब्रोज़, ठीक है। इसके और भी बहुत सारे हैक्स हैं, वो भी मैं आगे आपको वीडियो में मज़ीद वीडियोस जो आएंगी उनमें मैं आपको इसके हैक्स भी बताऊंगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई भी चीज़ मिस ना कर सकें। उसके बाद ये एक था फ्लफ़ी ब्रश था, छोटू सा, ये भी प्यारा था और इसकी भी क्वालिटी वाइज ये अच्छा ब्रश था।
ठीक है। ये जो आप अगर जो आप आई शेड आप उठा के तो अपनी आइज़ पे लगा रहे होते हैं और उस कट क्रीज आप कर रहे होते हैं, तो इसके लिए भी यूज़ हो सकता है, ठीक है। अब मैं आपको नेक्स्ट ब्रश दिखाती हूँ। ये जो था वो स्मॉल बिल्कुल पतला ब्रश होता है, ये वो है जिससे आप अपनी अंडर आई पे कलर लगा सकते हैं, अंडर आइज बना सकते हैं। चलें जी, अब मैं आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट ब्रश। नेक्स्ट ब्रश मेरे पास कौन सा था, ये था एक एक और स्मॉल सा ब्रश था जिससे आप लाइनर लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने ऐसा पहले लाइनर के लिए यूज़ किया हुआ है, तो इससे भी आप लाइनर एज अ लाइनर इसको लाइनर ब्रश यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ, ये भी थोड़ा फ्लफ़ी ब्रश था जो कि यूज़ होता है डेप्थ वगैरह क्रिएट करने के लिए आइज़ में, एंड मतलब सारे ये आपके ना आई शेड को स्मच वगैरह करने के लिए ये यूज़ होते हैं। अब जो ज़्यादा एक्सपर्ट होंगे उनको ज़्यादा बेटर पता होगा, मैं क्योंकि एक्सपर्ट नहीं हूँ तो इसलिए मैं ज़्यादा कुछ आपको कह भी नहीं सकती उस तरह। चलिए मैं आपको नेक्स्ट ब्रश दिखाती हूँ। नेक्स्ट ब्रश ये था, ये भी स्मॉल सा फ्लफ़ी ब्रश था, इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। ये भी आइज़ के लिए यूज़ होता है, जो आप आई शेड्स लगाते हैं उनके दरमियान ब्लेंडिंग करने के लिए ये यूज़ होता है, ठीक है। ये देख लें, इसके भी ब्रेसेस बड़े अच्छे थे, सॉफ्ट से थे। ये देखिए आप, आपको इससे अंदा मैं आपको इसलिए इस तरह करके दिखा रही हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये कैसा कैसे इसके ब्रेसेस कैसे हैं। और उसके बाद ये एक छोटू सा ब्रश आ गया है, ये थोड़ा कट कटा हुआ है, मतलब एंगल ब्रश है जिससे आप लाइनर बहुत अच्छा लगा सकते हैं। जो आजकल आपको पता है जैसे विंग लाइनर जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडी है, उससे ये आप लगा इससे लगा सकते हैं वैसा लाइनर। एक ये फ्लैट ब्रश था, ये देख लें, इससे आप ये मतलब प्रोफेशनली यूज़ होता है आपकी जो आइज़ पे क्रीज़ को कट करने के लिए, ठीक है। ये भी अच्छा था, क्वालिटी वाइज अच्छा था। चलिए अब नेक्स्ट मैं आपको दिखा लेती हूँ, ये वाला जो ब्रश था ये भी थोड़ा सा एंगल में था, ये देखिए थोड़ा सा ये भी एंगल में था। ये दो तीन ब्रशेस जो हैं मेरे पास सेम सेम आ गए हैं, ठीक है। ये वाला इस, इसके भी मैं आपको ब्रशेस दिखा देती हूँ। अब ये जो वाला ब्रश है ना, ये बहुत अच्छा था, बहुत ही ज़बरदस्त था ये। ये भी फ्लफ़ी ब्रश था। ये देखिए आप, इसके मैं आपको थोड़ा पास से भी दिखा देती हूँ, थोड़ा दूर से भी आपको। और ये इसका ओवरऑल लुक भी काफ़ी अच्छी थी, खूबसूरत थी। अगर आपकी वैनिटी पे पड़ा होगा तो ये बहुत अच्छा लगेगा। नेक्स्ट ये ब्रश, ये मुझे हमेशा से यूज़लेस लगता है, मुझे नहीं पता इसका क्या पर्पस है, ये क्यों हमेशा ऐड होता है। उसके बाद एक ये ब्रश था जिसकी मुझे क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगी।
काफ़ी ख़राब क्वालिटी थी इसकी, तो मैं ये मैंने यूज़ भी नहीं किया और मैं शायद ये आगे यूज़ भी ना करूँ, ठीक है। उसके बाद हमारा लास्ट ब्रश है ये वाला। ये वाला ब्रश जो था लिप ब्रश है ये, जिसे आप अपने लिप्स बना सकते हैं, ठीक है। इसके ऊपर लिखा तो हुआ था कि मैक का, अब मुझे नहीं पता ये मैक का होगा या नहीं होगा, ये भी अभी तक मैंने यूज़ नहीं किया। जब मैं इसका यूज़ करूँगी तो मैं आपको एक दफ़ा दोबारा इनके रिव्यूज़ कर दूँगी। अभी मैंने सिर्फ मंगवाए थे और मैं दिखाना चाह रही थी कि आप कहाँ से बाई कर सकते हैं, मतलब रीज़नेबल और बहुत ही अफोर्डेबल ब्रशेज़ थे। ये आप एक दफ़ा ओवरऑल देख लें इनके ब्रशेज़, ओवरऑल लग तो ये आपको बहुत ही खूबसूरत रहे होंगे। ये देख लें थोड़ा, सॉरी अगर आपको ये थोड़ा सा लाइट का इशू हो रहा है तो मैं इस तरह मतलब रिव्यू वाली और अनबॉक्सिंग वाली वीडियोस बनाती रहती हूँ, लेकिन ये वाली जो वीडियोस ना इसको बनाने में काफ़ी डिफ़िकल्टी पेश आ रही थी क्योंकि मैंने थोड़ा सा सेटअप अपना चेंज किया था, तो इसलिए ये देखें आप थोड़ा करीब से भी इनको देख सकते हैं। तो जी ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह।